संघर्ष और सफलता पिकासो स्पेन में जन में एक अती प्रसिद चित्रकार थे। उनकी पेंटिंग्ज दुनिया भर में करोडों और अरबों रुपयों में बिका करती थी। एक दिन, रास्ते से गुजरते समय एक महिला की नजर पिकासो पर पड़ी और संयोग से उस महिला ने उन्हें पहचान लिया। वह दोड़ी हुई उनके पास आई और बोली, सर, मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ। आपकी पेंटिंग्ज अ मुझे बहुत ज्यादा पसं हैं। क्या आप मेरे लिए भी एक पेंटिंग्ज बनाएंगे। पिकासो हसते हुए बोले, मैं यहां खाली हाथ हूँ। मेरे पास कुछ भी नहीं है। मैं फिर कभी आपके लिए एक पेंटिंग्ज बना दूँगा। लेकिन उस महिला ने भी जिद पकड़ ली, मुझे अ बनाने लगे। करीब 10 सेकंड के अंदर पिकासो ने पेंटिंग बनाई और कहा, यह लो, यह मिलियन डॉलर की पेंटिंग है। महिला को बड़ा अजीब लगा की पिकासो ने बस 10 सेकंड में जल्दी से एक काम चलाव पेंटिंग बना। दी है और बोल रहे हैं की मिलियन ड की पेंटिंग है। उसने वह पेंटिंग ली और बिना कुछ बोले अपने घर आ गई। उसे लगा पिकासो उसको पागल बना रहा है। वह बजार गई और उस पेंटिंग की कीमत पता की। उसे बड़ा आश्चर्य हुआ कि वह पेंटिंग वास्तव में मिलियन डॉलर की थी। वह भागी भागी एक बार फिर पिकासो के पास आई और बोली। सर आपने बिल्कुल सही कहा था। ये तो मिलियन डॉलर की ही पेंटिंग है। पिकासो ने हसते हुए कहा। मैंने तो आप से पहले ही कहा था। वह महिला बोली। सर आप मुझे अपनी स्टुडेंट बना लीजिए और मुझे भी पेंटिंग बनानी सिखा दीजिए। जैसे आपने दस सेकिंड में मिलियन डॉलर की पेंटिंग बना दी। वैसे ही मैं भी दस सेकिंड में न सही, दस मिनट में ही अच्छी पेंटिंग बना सकूँ, मुझे ऐसा बना दीजिए। पिकासो ने ह अस्ते हुए कहा, ये पेंटिंग, जो मैंने दस सेकिंड में बनाए, है, इसे सीखने में मुझे तीस साल का समय लगा है, मैंने अपने जीवन के तीस साल सीखने में दिये हैं, तुम भी दो, सीख जाओगी, वह महिला अवाक और नहशब्द होकर, पिकासो को देखती रह गई दोस्तों, जब हम दूसरों को सफल होता देखते हैं, तो हमें ये सब बड़ा आसान लगता है, हम कहते हैं, यार, यह इनसान तो बड़ी जल्दी और बड़ी आसानी से सफल हो गया, लेकिन मेरे दोस्त, उस एक सफलता के पीछे कितने वर्षों की मेहनत छिपी है, यह कोई नहीं देख पाता, सफलता तो बड़ी आसानी से मिल, जाती है, शर्त यह है कि सफलता की तयारी में अपना जीवन कुर्बान करना होता है, जो खुद को तपा कर, संधर्ष कर अनुभव हासिल करता है, वह काम्याब हो जाता है, लेकिन दूसरों को लगता है कि वह कितनी आस सफल हो गया, मेरे दोस्त, परीक्षा तो केवल तीम घंटे की होती है, लेकिन उन तीम घंटों के लिए पूरे साल तयारी करनी पड़ती है, तो फिर आप रातों रात सफल होने का सपना कैसे देख सकते हो, सफलता अनुभव और संघर्ष मांगती है, और अगर आप देने क को तयार हैं, तो आपको आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता चलता रह पत्थ पर, चलने में माहिर बन जा या तो मंजिल मिल जाएगी, या अच्छा मुसाफिर बन जाएगा.